तो गाइस काफी कमाल की इसमें आपको 50 प्लस hidden features आपको बताने वाला हूँ। बहुत ज्यादा आपको इंटरेस्टिंग ये फोन लगने वाला है इस वाली ट्रिक को देखने के बाद में। बस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। सो गाइस जैसे कि अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं ये कैमरे के अराउंड में लाइट वगैरह, और गाइस यहाँ पर आप देखेंगे स्टेटस बार में कुछ इस तरह से आप करेंगे तो आपकी जो ब्राइटनेस है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं आप कुछ इस तरह से अभी आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आप यहाँ पर टच करेंगे तो ये स्क्रीनशॉट निकल जाती है। यहाँ पर आप देखेंगे ये स्क्रीनशॉट निकल गई है। तो आप कैसे कर सकते हैं इस वाले स्मार्टफोन में, मैं सारा कुछ आपको बताने वाला हूं। और चलिए अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। जो गाइस सबसे पहला फीचर्स है, यहाँ पर आप देखेंगे एक एप्लीकेशन मैंने ये ओपन कर लिया, इसके बाद में मैं एक एप्लीकेशन ये ओपन कर लेता हूँ। और यदि आपको पिछले वाले एप्लीकेशन में जाना है तो ये वाली जो प्रीवियस बटन है इसमें आप डबल क्लिक करेंगे तो इस तरह से आप पहले वाली जो एप्लीकेशन है उसमें पहुंच जाएंगे कुछ इस तरह से। सो गाइस अगले फीचर्स के लिए आपको फिर से अपने फोन के सेटिंग में आना है। यहाँ से सेटिंग में आने के बाद में यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है जो कि काफी कमाल का है। यहाँ पर देखेंगे डायनेमिक इफेक्ट। सो गाइस यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है unlock and enter home screen animation वाला। जैसे कि ये हमारा फोन बंद है अभी और मैं इसे चालू करता हूँ तो यहाँ पर अभी कोई भी एनिमेशन देखने को नहीं मिलता है। यदि आपको एनिमेशन लगाना है तो यहाँ पर इसे एनेबल कर लीजिएगा। मैंने इसे अप्लाई कर लिया इस तरह से। अब आप देखेंगे कुछ इस तरह से हमारा लॉक स्क्रीन की एनिमेशन आने वाली है। अपने फोन को चालू किया और देखेंगे आप कुछ इस तरह से एनिमेशन आएगा। तो ये एनिमेशन आप देखेंगे कुछ इस तरह से एनिमेशन आता है तो बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। और बैक आने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे एक और ऑप्शन मिल जाता है फेस रिकॉग्नाइजेशन वाला। तो यहाँ पर आप देखेंगे जैसे कि आपका जो फेस अनलॉक, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं। आप फेस में जो भी फेस लगाना चाहते हैं एनिमेशन वगैरह तो वो आप यहाँ से लगा सकते हैं। आपको इतने सारे आपको फेस एनिमेशन देखने को मिल जाते हैं। बैक आने के बाद में चार्जिंग एनिमेशन भी मिल जाते हैं आपको। यहाँ पर से चार्जिंग एनिमेशन आप जो भी लगाना चाहते हैं इस तरह से बहुत सारे आपको चार्जिंग एनिमेशन मिल जाते हैं। आपको इतने सारे चार्जिंग एनिमेशन यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। अब बैक आना, आप यहाँ से बैक आने के बाद में देखेंगे आपको साउंड का एक ऑप्शन मिल जाता है। साउंड में क्लिक करेंगे आप देखेंगे एक ऑप्शन मिल जाता है अलार्म वाला। अलार्म में आप रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो वो सेट कर सकते हैं, नोटिफिकेशन में करना चाहते हैं तो वो सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर नीचे आने के बाद में आप देखेंगे आपका जो डायलर है, मतलब कि यहाँ से आप अपने जो फ़ोन में जो डायल करते हैं यहाँ से, और ये जो आवाज़ आती है, आप आवाज़ को भी बंद करना चाहते हैं तो यहाँ पर आइएगा आप और आवाज़ को भी बंद कर सकते हैं यहाँ से। डायलर पैड वाला यहाँ से इसे बंद कर देंगे तो आवाज़ नहीं आएगी। स्क्रीन लॉकिंग साउंड, मतलब कि स्क्रीन जो आपकी लॉक होती है उसमें साउंड आता है तो वो भी आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। चार्जिंग साउंड, चार्जिंग साउंड में आप यहाँ से बंद कर सकते हैं। टच साउंड, यहाँ पर इसे चालू कर दूंगा तो मैं कहीं पर भी टच करूंगा तो ये आवाज़ आने वाली है, एक टच साउंड आ जाता है। आप यहाँ देखेंगे स्क्रीन कैप्चर टोन, मतलब कि स्क्रीन शॉट आप लेते हैं ना तो वो आवाज़ आती है तो आप इसे भी बंद कर सकते हैं यहाँ से। अब ये टच वाइब्रेशन का एक ऑप्शन है, यदि आप कहीं पर भी टच करेंगे, यहाँ पर भी टच करेंगे, यहाँ पर भी टच करेंगे तो हल्का सा वाइब्रेशन आने वाला है। सो गाइस अगले फीचर्स के लिए आपको अपने सेटिंग में आना है। इस तरह से सेटिंग में आ जाएगा आप और यहाँ पर आने के बाद में एक ऑप्शन मिलता है आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस वाला। यहाँ पर आप इसे क्लिक करिएगा डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में।
अब यहाँ पर आपको भर भर के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देखेंगे आई प्रोटेक्शन आपको मिल जाता है और आई प्रोटेक्शन में एक लेयर बन जाती है जिससे कि आपको आई को प्रोटेक्ट करता है ये वाला फीचर्स। यहाँ पर आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हैं, कम ज्यादा करना है इस तरह से। आप इसे बंद करना चाहते हैं तो आप बंद भी कर सकते हैं। और यदि आप इसमें टाइमिंग वगैरह लगाना चाहते हैं, मतलब कि रात में बस ये नाइट मोड में ऑटोमेटिकली हो जाए, तो ये इस तरह से आप सेट कर सकते हैं। बाकी आपको बैक आना है और बैक आने के बाद में आपको एक और फीचर्स मिलता है, इसी के नीचे आप यहाँ पर देखेंगे अडेप्टिव ब्राइटनेस वाला। अब ये अडेप्टिव ब्राइटनेस क्या है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि ये मैंने बंद कर दिया इसे और अब चालू करता हूँ तो ये ऑटोमेटिकली आपकी जो ब्राइटनेस है वो एडजस्ट होती रहती है आपके लाइट के हिसाब से। इसके नीचे में एक और फीचर्स आता है डार्क मोड वाला। जैसे कि आप देख सकते हैं डार्क मोड में इनेबल कर दिया तो यहाँ पर आप देखेंगे डार्क मोड हो गया है ये। अब ये डार्क मोड में भी कुछ फीचर्स मिलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे नाइट में आप करना चाहते हैं तो सनसेट के टाइम में ये ऑटोमेटिकली यहाँ से हो जाएगा। इसे आप चालू कर लेते हैं तो ये शाम होगी तो ये ऑटोमेटिकली आपको डार्क मोड प्रोवाइड कर देगा। यहाँ से आप देखेंगे आप इसे अपने हिसाब से कस्टम करना चाहते हैं, टाइमिंग सेट करना चाहते हैं तो वो भी आप इस तरह से कर सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर आपको बैक आना है और बैक आने के बाद में आप देखेंगे स्क्रीन टाइम आउट। जैसे कि आपका जो टाइम है थर्टी सेकेंड अभी डिफॉल्ट रहता है, आपको एक मिनट करना है, पंद्रह सेकेंड करना है, तो वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। अब बाकी आप यहाँ पर देखेंगे एक और ऑप्शन मिलता है जो कि कलर टेम्परेचर वाला है। यहाँ पर आप सेट करेंगे, अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो टेम्परेचर वो ऑटोमेटिकली वार्म हो जाता है और कूल हो जाता है। आपकी इससे जो वीडियो क्वालिटी है, पिक्चर क्वालिटी है अपने डिस्प्ले की, वो आप यहाँ से क्रिस्पी वगैरह कर सकते हैं। बाकी आपको यहाँ पर देखो अगली फीचर्स के लिए बैक आना है और यहाँ पर आप देखेंगे फॉन्ट एंड डिस्प्ले का एक ऑप्शन मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखो कुछ इस तरह से इसका जो डिस्प्ले है, फॉन्ट साइज है, वो आप बड़ा छोटा कर सकते हैं। और जो आपका जो डिस्प्ले साइज होता है ना ये वाला, आप इसे बड़ा करना चाहते हैं तो ये इतना बड़ा हो जाएगा और बड़ा हो जाएगा। ये डिस्प्ले साइज है नीचे वाला और ये ऊपर वाला हमारा फॉन्ट साइज हो जाता है। बैक आने के बाद में आप देखेंगे फॉन्ट स्टाइल यहाँ पर आपको मिल जाती है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे फॉन्ट स्टाइल में और जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे डाउनलोड करने का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे डाउनलोड मोर लिखा हुआ है, मेरे में अभी नेट नहीं है। आप यदि इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो और बहुत सारे फॉन्ट मिल जाएंगे। बैक आएंगे आप तो यहाँ पर आप देखेंगे स्टेटस बार। अब स्टेटस बार में आपको भर भर के ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे नोटिफिकेशन मेथड वाला। यहाँ पर आप देखेंगे यदि आप यहाँ पर जो ऊपर साइड में स्टेटस बार होता है ना, यहाँ पर आप आइकन दिखाना चाहते हैं आइकन दिखा सकते हैं, नंबर दिखाना चाहते हैं नंबर दिखा सकते हैं, या बंद करना चाहते हैं यहाँ पर कोई भी स्टेटस बार में कोई भी आइकन वगैरह नहीं दिखेगा। मैं यहाँ पर आइकन सेट कर लेता हूँ। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे display real time network speed, ये काफ़ी कमाल का फीचर्स है। यदि आप इसे चालू कर लेते हैं तो आप नेट वगैरह चला रहे हैं तो यहाँ पर आपकी जो केबी है, कितनी केबी स्पीड चल रही है आपके फ़ोन में, वो सारा कुछ यहाँ पर आपको स्पीड दिखाने वाली है। यहाँ पर आप देखेंगे बैटरी का परसेंटेज डिफॉल्ट में पहले से नहीं दिखाता है। आप इसे चालू करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप बैटरी परसेंटेज पर क्लिक करिएगा। यहाँ पर आप देखेंगे 98 हमारी बैटरी है, अभी आप देख सकते हैं। अब अगले फीचर्स के लिए बैक आना है और बैक आने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे स्क्रीन सेवर, यहाँ पर क्लिक करेंगे आप तो स्क्रीन सेवर यहाँ पर आप चालू कर सकते हैं, यूज स्क्रीन सेवर।
तो इसे आप
इसका ये काम है, यदि आपका जो डिस्प्ले है यदि इस तरह से देखेंगे आप कुछ इस तरह से चालू हो जाता है। अब यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये ऑन हो जाता है। आप इसे चालू भी कर सकते हैं, बंद भी कर सकते हैं। आप इसे सेट भी करना चाहते हैं तो वो सेट भी कर सकते हैं। नाइट में बस रहेगा या फिर ये इसका जो स्टाइल है आप डिजिटल और एनालॉग वगैरह करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अब मैंने एनालॉग कर दिया, यहाँ पर आप देखेंगे ये जो हमारा स्क्रीन है इतनी जगह में आ गया। अब ये ऑटोमेटिकली कभी यहाँ पर आ जाता है, कभी यहाँ आ जाता है, ये ऑटोमेटिकली एडजस्ट होते रहता है। अब गाइस अगले फीचर्स के लिए आपको फिर से बैक आना है और बैक आने के बाद में यहाँ पर आप एक और ऑप्शन मिलता है जो कि लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर का है। आपको सेटिंग में ही आके ये मिल जाएगा। वॉलपेपर पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे जो थीम का ऑप्शन है, थीम्स पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी आपको मोर डाउनलोड का ऑप्शन है, डाउनलोड मोर, यहाँ पर आपका नेट चालू रहेगा तो आपको बहुत सारे डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा थीम्स वगैरह। बाकी यहाँ पे एक डिफॉल्ट रहता है पहले से ही। अब ऐसे ही वॉलपेपर पर क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पर वॉलपेपर भर भर के मिल जाते हैं आपको, लाइव वॉलपेपर, स्टेटिक वॉलपेपर, कुछ इस तरह से देखो बहुत सारे आपको वॉलपेपर यहाँ पर मिल जाते हैं। आपको जो भी अप्लाई करना है वो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। बैक आएंगे आप, यहाँ पर लाइव वॉलपेपर का ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक कर लीजिएगा। अभी ये नेट नहीं है मेरे पास में, आप डाउनलोड कर लेना, लाइव वॉलपेपर भी आ जाएंगे बहुत सारे। अब यहाँ पर देखो लॉक स्क्रीन सेटिंग का एक ऑप्शन है। अब इसमें जैसे क्लिक करते हैं आप तो लॉक स्क्रीन स्टाइल आ जाती है, जो हमारा लॉक स्टाइल होता है ना वो भी आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मोर डाउनलोड मतलब बहुत सारे आपको स्टाइल मिल जाएंगी यहाँ से। अब यहाँ पर देखेंगे आप change lock screen wallpaper based on themes, यदि आपके थीम के हिसाब से आप लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर चेंज करना चाहते हैं तो इसे आप ऑन कर लीजिएगा। गाइस यहाँ पर एक और ऑप्शन मिल जाता है आपको जो कि है open control center from the lock screen. जैसे कि ये स्टेटस बार रहता है ना ऊपर साइड का, इसे आपको बंद करना है तो आप इसे बंद भी कर सकते हैं। जैसे कि मैंने लॉक स्क्रीन में कर दिया अभी और चालू करूंगा तो इस तरह से ये कभी भी स्टेटस बार ऊपर से निकल के नहीं आने वाला है। इसमें ये आपका ये फायदा है कि जैसे कि आपका फ़ोन बंद रखा है और आपके दोस्त वगैरह यहाँ से हॉटस्पॉट वगैरह ले सकते हैं, मगर यहाँ से कोई स्टेटस बार निकलेगा ही नहीं तो वाईफाई वगैरह हॉटस्पॉट वगैरह भी कोई यहाँ से छेड़खानी नहीं कर सकता है। बाकी आप इसे चालू करना चाहते हैं तो चालू भी हो जाएगा। अब आप देखेंगे इस तरह से स्टेटस बार निकलने लगा है। अब यहाँ पर देखेंगे एक और ऑप्शन है add text to home screen, मतलब कि गाइस कुछ आप अपने नाम वगैरह यहाँ पर लॉक स्क्रीन में दिखाना चाहते हैं। जैसे कि अभी कुछ भी नहीं लिखा है यहाँ पर, अब मैं यहाँ पर लिख दूंगा अपना नाम वगैरह, यहाँ से लिख के बता देता हूँ मैं अपना नाम। सो गाइस मैंने अपने चैनल का नाम लिख दिया है, ओके करूंगा। अब ये देखेंगे आप लॉक स्क्रीन में मेरा नाम आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं tech To ahsan करके यहाँ पर लिख के आ चुका है। अब यहाँ पर आप देखेंगे लेफ्ट शॉर्टकट और राइट शॉर्टकट।
तो गाइस
मैं आपको बता दूं लॉक स्क्रीन में जो हमारे लेफ्ट और ये राइट देखने को मिल रहा है ना आपको, इसे आप चेंज करना है तो वो भी आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करिएगा लेफ्ट में। अब लेफ्ट में आप वॉलेट रखना चाहते हैं या फ़ोन रखना चाहते हैं, कैमरा रखना चाहते हैं, वो आप यहाँ से अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं। अब अगले फीचर्स के लिए गाइस यहाँ पर बैक आना है आपको। बैक आने के बाद में देखेंगे होम स्क्रीन सेटिंग।
अब ये ना काफ़ी कमाल का देखने को मिलता है। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो, तो मैं आपको बता दूं ऑल ऐप पर क्लिक करिएगा आप, यहाँ पर आपके जितने भी एप्लीकेशन वगैरह रहेंगे वो यहाँ पर आ जाएंगे। यदि आप इसकी गूगल प्ले स्टोर की जो नोटिफिकेशन आती रहती हैं तो आप इसे बंद करना चाहते हैं तो वो भी बंद कर सकते हैं यहाँ से। बाकी यहाँ पर आपको बैक आना है। अब यहाँ पर एक फीचर्स मिलता है काफी कमाल का नोटिफिकेशन में ही, नोटिफिकेशन हिस्ट्री वाला। नोटिफिकेशन हिस्ट्री पे जैसे आप क्लिक करते हैं तो देखो यहाँ पर ये ना इसका कमाल ये है, जैसे कि कोई व्हाट्सएप में आपको मैसेज वगैरह करता है, डिलीट एवरीवन भी कर देगा, तो वो वाली मैसेज आप यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री में आके देख सकते हैं। बस इसे आपको एक बार चालू कर देना है, फिर आप इसे 24 घंटे के अंदर में जो भी मैसेज डिलीट वाली आती हैं या डिलीट होती हैं व्हाट्सएप में या फिर कहीं पर भी यहाँ से कोई मैसेज आई और आप यहाँ से स्वाइप अप कर देते हो ना, वो वाली मैसेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। बाकी इसे बस चालू रखना है आपको। बाकी यहाँ से बैक आना है आपको। अब देखो notification on lock screen, notification जो लॉक स्क्रीन में आती रहती है आपकी ना, वो आपको बंद करना है। लॉक स्क्रीन है आपका और कोई नोटिफिकेशन आ जाती है तो आपको उसे दिखाना है या नहीं दिखाना है, आप यहाँ से डू नॉट शो भी कर सकते हैं और यहाँ पर आप चालू बंद भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप चूज कर लीजिएगा। अब देखो यार वीडियो में आप यहाँ तक बने हैं तो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ वीडियो को लाइक करो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना इस तरह की वीडियो आपको देखना पसंद है तो। अब ये देखो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन है जैसे कि बैक स्क्रीन फॉर नोटिफिकेशन। यदि आपकी कोई नोटिफिकेशन आती है और आपका फ़ोन बंद है तो वो नोटिफिकेशन आते ही आपका फ़ोन चालू हो जाएगा, आप इसे चालू कर लेते हैं तो। अब आपका फ़ोन ऐसा बंद है और कोई नोटिफिकेशन आती है तो ये ऑटोमेटिकली चालू हो जाएगा। अब इसे बंद करना चाहते हैं आप तो वो भी बंद कर सकते हैं। यदि आप स्टेटस बार में कोई नोटिफिकेशन को साइलेंट हाइड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। अब यहाँ पर भी कोई भी आपकी नोटिफिकेशन आएगी तो स्टेटस बार में शो नहीं करने वाली। अब यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिलता है सजेशन एक्शन एंड रिप्लाई वाला। जैसे ही कोई मैसेज आती है हेलो करके तो एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर स्टेटस बार में कि आप डायरेक्टली यहीं से रिप्लाई कर सकते हैं आपको जिसने भी मैसेज किया है। तो अगले फीचर्स के लिए यहाँ आना है आपको डिफॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड वगैरह में। आप देखो नोटिफिकेशन की जो साउंड वगैरह होती हैं आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। बहुत सारे आपको यहाँ पर रिंगटोन वगैरह देखने को मिल जाती हैं। और आप चाहते हैं कस्टम रिंगटोन लगाना यहाँ से तो यहाँ पर आप अपने फाइल में पहुंच जाएंगे, आप यहाँ से अपने कस्टम वाली रिंगटोन भी सेट कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब वाला, इसे आप ऑन कर देते हैं तो इसे ऑन करने के बाद में जो आपका नोटिफिकेशन है या फिर कॉलिंग वगैरह है वो आएगी तो आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये मीटिंग में आप बैठे हैं तो आपको ये काफी कमाल का फीचर्स लगने वाला है। इसमें वाइब्रेशन भी नहीं होता है आपका फोन और आपको पता भी नहीं चलता है किसकी नोटिफिकेशन आई है फिर कॉलिंग वगैरह आई करके। यहाँ पर आप एडजस्ट भी कर सकते हैं किस वाले एप्लीकेशन में आप इसे चालू रखना चाहते हैं, किस में बंद करना चाहते हैं, वो सब यहाँ पर आप डू नॉट डिस्टर्ब में सेट कर सकते हैं। गाइस अगला फीचर्स मिलता है डेस्कटॉप आइकन साइज। जैसे कि मैं आपको बता दूं जो हमारे आइकन साइज हैं, ये वाले जो आइकन है, आप इन्हें छोटा बड़ा करना चाहते हैं तो आप यहाँ से कर सकते हैं। आप इसे लार्ज करना चाहते हैं तो ये लार्ज हो जाएगा, स्मॉल करना चाहते हैं तो स्मॉल हो जाएगा। अब जैसे कि मैं लार्ज आपको करके बता देता हूँ, अप्लाई कर लिया मैंने। अब देखेंगे जो हमारा आइकन है वो थोड़ा सा बड़ा बड़ा दिखने लगा है लार्ज में। अब इसे आप स्मॉल करना चाहते हैं नॉर्मल, तो आप नॉर्मल भी कर लीजिएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे एक और ऑप्शन मिल जाता है add icon to home screen. यदि आप किसी प्ले स्टोर से या गूगल प्ले स्टोर कहीं से भी कोई एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, इंस्टॉल करते हैं, तो वो डायरेक्टली यहाँ पर स्क्रीन में आता है। आप नहीं चाहते कि यहाँ पर आए वो एप्लीकेशन, तो आप यहाँ से इसे इनेबल डिसेबल भी कर सकते हैं। आप इसे इनेबल कर लेंगे तो ये डायरेक्टली यहाँ पर आ जाएगा कहीं पर भी। सो गाइस अगले फीचर्स के लिए देखो यार, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है हॉट ऐप वाला, जैसे कि ये देख सकते हैं हॉट ऐप और हॉट गेम्स वाला। यहाँ पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो बहुत सारी आपको एड्स वगैरह देखने को मिलती हैं। ये जो एप्लीकेशन होते हैं हमारे, ये वाले कोई काम के नहीं होते हैं, हॉट्स ऐप, ये हॉट गेम वगैरह। आप इन्हें डिसेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको होम सेटिंग में आना है और ऐप रिकमेंडेशन को इसे आप डिसेबल कर दीजिएगा, ये बंद हो जाएगा। अब देखो आपको बैक आना है अगले फीचर्स के लिए, और बैक आने के बाद में यहाँ पर आप देखेंगे आप सिंपल मोड का एक ऑप्शन मिल जाता है। सिंपल मोड पर आप जैसे क्लिक करते हैं तो आप अपने फोन को अपने पापा वगैरह को गिफ्ट कर रहे हैं और उनसे अच्छे से चलाते नहीं बनता है, तो आप ये सिंपल मोड का इनेबल कर लीजिएगा इसे। अब आप देखेंगे जो आपका फ़ोन है बहुत ज़्यादा सिंपल हो जाएगा। इस तरह से कुछ बड़े बड़े आइकन देखने को मिल जाते हैं और आप अपने हिसाब से इनको ऐड वगैरह भी कर सकते हैं। कुछ एप्लीकेशन को यहाँ से ऐड कर सकते हैं, कुछ मोबाइल नंबर आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो आपका जो फ़ोन है बहुत ज़्यादा सिंपल यहाँ से हो जाता है। अब इसे आपको वापस आने के लिए सेटिंग में क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखेंगे एग्जिट वाला ऑप्शन है, इसे आप एग्जिट कर लीजिएगा। जो आपका फ़ोन है पहले जैसे यहाँ से बन जाएगा। और गाइस मैं फिर से रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना, आप यहाँ तक वीडियो में बने हुए हैं तो। सो गाइस अगले फीचर्स के लिए आपको सेटिंग में आने के बाद में बैटरी पर क्लिक करिएगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे बैटरी यूजेस का, आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपकी जो बैटरी है कितने परसेंट कहाँ चली है और कौन सा एप्लीकेशन ने सबसे ज़्यादा बैटरी कंजप्शन किया है, वो आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। आप यहाँ बैटरी सेवर का ऑप्शन है, बैटरी सेवर लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ से लगा सकते हैं। आप इसे इनेबल कर लीजिएगा तो आपकी जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा बचने वाली है और ये ऑटोमेटिकली डार्क मोड में हो जाता है, जिससे कि आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा बचती है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है, जैसे कि देख सकते हैं सेट एज शेड्यूल, मतलब कि आपकी जो बैटरी परसेंटेज है कम होती है ट्वेंटी परसेंट या कितने परसेंट आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से यहाँ पर लगा लीजिए पाँच परसेंट, दस परसेंट, जितने परसेंट में भी आप लगाएंगे तो ऑटोमेटिकली इसके बाद में बैटरी सेवर आपका ये इनेबल हो जाएगा। यहाँ से आप बैक आइएगा, बैक आने के बाद में देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है टर्न ऑन when charge वाला, जैसे कि नाइन्टी परसेंट आपकी बैटरी हो जाती है तो ये ऑटोमेटिकली बैटरी सेवर बंद कर देगा। यहाँ से बैक आ जाइएगा, बैक आने के बाद में आपको एक और ऑप्शन मिलता है बैकग्राउंड पावर कंजप्शन वाला, यहाँ पर क्लिक करिएगा। बैकग्राउंड में जितने एप्लीकेशन यहाँ से कंजप्शन कर रहे हैं आपके, वो आप सेट कर सकते हैं, इनको इनको डिसेबल इनेबल कर सकते हैं। जैसे कि आपका फ़ोन बंद रहता है और बैकग्राउंड में बैटरी वगैरह आपकी खर्च होती रहती है, वो सारा कुछ आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं बैकग्राउंड मैनेजमेंट में। अब यहाँ पर आप देखेंगे लास्ट फुल चार्ज कब हुआ था, यहाँ पर ये बताएगा कि तीन घंटे पहले मैंने इसे फुल चार्ज किया था, वो यहाँ से आप देख सकते हैं। और फुल चार्ज करने के बाद में जो आपका फ़ोन है कितने मिनट चल चुका है, यहाँ पर आप देखेंगे अड़तीस मिनट यहाँ पर चला लिया है मैंने, और अड़तीस मिनट में मेरा सिर्फ तीन परसेंट गया हुआ है, 97% आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। सो गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो रही है, इसलिए हम इसका नेक्स्ट पार्ट लेके आएंगे और आपको नेक्स्ट पार्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाके नेक्स्ट पार्ट इसका देख लीजिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।